कैसे समझे आपको भगंदर हो गया? बहुत सारे पेशेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको नहीं समझता कि उनको क्या है, फिशर है, पाइल्स है, bawasir है या fistula है। क्योंकि बहुत सारे पेशेंट अगर कुछ भी तकलीफ होती है तो चेकअप नहीं करते, क्योंकि वो शर्माते हैं। कोई भी मेडिकल पे कोई भी दवा ले लिया, कोई भी पेन किलर ले लिया, वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि या फिशर का दवा लेना है, bawasir है, भगंदर है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जाने कि आपको भगंदर हो गया है। ऐसे कौन चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, एक तीन चार पॉइंट्स बताने वाला हूँ कि जिससे आपको समझेगा कि आपको भगंदर हो गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन स्पेशली ऑन भगंदरा। नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर दीपक चौधरी। मेरा जो क्लिनिक है मुंबई में है, मेरा जो हॉस्पिटल है मुंबई में है। तो अगर आपको मुंबई में आना है तो आप आ सकते हैं। मेरा जो नंबर है nine eight two zero seven zero three four nine eight. बहुत सारे पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, मेरा दिन भर ओपीडी चलता है, तो ओपीडी में उनका एक ही सवाल रहता है कि सर मुझे कुछ तो प्रॉब्लम हो रहा है, मोशन के बाद में दर्द है, पस आ रहा है, सूजन है। उनको प्रॉपर नहीं पता चलता है। और ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि बिना चेकअप के बिना कोई भी मेडिसिन लेते रहते हैं। तो आज के एपिसोड में मैं आपको फिशर, bawasir या भगंदर, कि आपको भगंदर है ये कैसे जाने। तो स्पेशली अगर आपको फिशर है तो आपको फिशर का मेडिसिन लेना है, या अगर भगंदर है, अगर आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपको भगंदर है तो उसका खास आप ख्याल रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो जिनको भगंदर रहता है तो उनमें क्या होता है कि भगंदर होते ही आपको क्या होगा कि आपका जो मलमार्ग है, जो गुदद्वार है, उसके साइड में आपको सूजन आ जाएगा, स्वेलिंग आ जाएगी अचानक से। अगर आपको स्टार्टिंग यानी अगर आपको भगंदर हो रहा है, पहला ही दिन है, तो उसमें क्या होगा कि आपको मोशन के साइड में अचानक से सूजन आ जाएगी। बाद में सूजन आने के बाद आपको बैठने उठने के लिए नहीं होगा, तकलीफ होगी, आपको स्पेशली थ्रोम्बिंग पेन होगा। थ्रोम्बिंग पेन एक पेन रहता है जिसे थ्रोम्बिंग पेन आपको होगा। बाद में आपको एक दिन के बाद आपको वहाँ पे सूजन बन के वहाँ पे एक फोड़ा बन जाएगा, एक फोड़ा बन जाएगा, सूजन काफ़ी बढ़ जाएगी। इसमें सूजन आती है ना तो पेशेंट को कभी-कभार अंदर से बुखार भी आता है।
फीवर, फीवर भी आता है। बाद में वो फोड़ा फूटता है, वो फोड़ा फूटता है, उसमें से पस आता है, मवाद आता है, इन्फेक्शन बन जाता है। और ये जो फोड़ा आता है वो हमारे मलमार्ग या गुदद्वार के साइड में आता है। जब ये फोड़ा फूटेगा, फोड़ा पक जाएगा, बाद में फूटेगा, फूटने के बाद पूरा पस बाहर निकलेगा, पूरा मवाद बाहर निकलेगा, पूरा गंदगी, पूरा मवाद बाहर आने के बाद आपको जो दर्द है वो एकदम शांत हो जाएगा, एकदम कम हो जाएगा। बाद में एक दो दिन के बाद आपको लगेगा अरे मुझे कुछ हुआ ही नहीं है, कि क्योंकि जो बुखार चला जाएगा, इन्फेक्शन कम हो जाएगा, वो जो फोड़ा है वो पूरा बंद हो जाएगा, पूरा पस मवाद आने के बाद। ये हो गया भगंदर। अगर आपको ऐसा मोशन के साइड में अगर सूजन है, फोड़ा है, उसमें से पस आ रहा है, मवाद आ रहा है, थ्रोम्बिंग पेन, स्पेशली एक pain throbbing pain. Throbbing pain क्या होता है कि जब भी को, कोई भी आपके बदन पे फोड़ा है, पकता है और वो फूटता नहीं है, कि जो पेन उसमें रहता है फोड़े के अंदर, थ्रोम्बिंग पेन स्पेशली बोलते हैं उसको, तो आपको थ्रोम्बिंग पेन होगा। और फोड़ा फूटने के बाद, मवाद बाहर निकलने के बाद वो जो दर्द है पूरा शांत हो जाएगा। तो ऐसा बाद में क्या होगा, बाद में वापस 10-12 दिन के बाद, 15 दिन के बाद वापस आपको सूजन आएगा, वापस सूजन आएगा, वापस दर्द होगा, वापस अंदर पस जमेगा, वापस वो जो फोड़ा फूटेगा, पक जाएगा, फूटने के बाद वापस मवाद आएगा, पस आएगा और फूटने के बाद आपको एकदम शांत हो जाएगा। ऐसे कंटिन्यू ये जो फोड़ा है ना, ये 10-10 दिन के बाद, किसी किसी को 15-15 20-20 दिन के दिन के बाद फूटता है। यानी कोई पेशेंट बोलता है कि सर मुझे एक महीने में सिर्फ 2 बार फूटता है या 3 महीने में 2-3 बार फूटता है। कोई कोई पेशेंट ऐसा बोलता है कि सर जो पस आता है ना मुझे डेली आता है, मुझे डेली आता है। तो स्पेशली ये सिम्टम्स है भगंदर के। अगर आपको 10-12 दिन के बाद फोड़ा फूटता है, उसमें से पस आता है, मवाद आता है, थ्रोम्बिंग पेन रहता है, बॉडी में बुखार रहता है, आपको जब भी फोड़ा फूटने के समय बैठने उठने के लिए नहीं होता है, दर्द होता है, तो ये समझ लेना कि आपको भगंदर हो गया है। कभी कभार क्या होता है कि फोड़ी से कभी कभार ब्लीडिंग भी निकलता है, ब्लड भी निकलता है मवाद के साथ, या कभी कभार वहाँ पे थोड़ा खुजली भी रहता है, तो डिपेंड्स। तो अगर क्योंकि ना मुझे ना ये वीडियो बनाना बहुत ही इम्पोर्टेंट लगा, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट को पता ही नहीं रहता कि उनको क्या है। छः महीना हो जाता है, एक साल हो जाता है, कोई भी मेडिकल, कोई भी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी ले लेते हैं कि ये दवा ले लो, वो दवा ले लो, उनको पता भी नहीं रहता है कि अंदर से चेरा बन गया है, फिशर है या, या bawasir की तकलीफ है या भगंदर की तकलीफ है। तो मैंने ये जो तीन से चार पॉइंट आपको बता दिया, तो आपको ये समझेगा कि आपको भगंदर हो गया है, कि एक बार आपको प्रॉपर जो डिसीज समझ गया तो उसके बाद में तो आप जो ट्रीटमेंट है वो भगंदर का ही कर सकते हैं, तो आपको बहुत अच्छा इसका हेल्प होगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।